तो हेलो गाइस, मुझे तो ये पता ही है, आपने ज़िंदगी में कभी ना कभी इस क्यूब को ख़रीदा तो होगा और सॉल्व करने की कोशिश की होगी, लेकिन हुआ नहीं होगा। लेकिन आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि कैसे इस क्यूब को आप सॉल्व कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ एक मिनट में। तो गाइस शुरू करते हैं आज का वीडियो। गाइस पहले मैं इस क्यूब को स्क्रैम्बल कर दूंगा। तो गाइस ये हो चुका है हमारा क्यूब स्क्रैम्बल। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले गाइस मैं आपको इसके पार्ट्स बताता हूँ। इस पार्ट का नाम होता है सेंटर पीस। गाइस इसमें सिर्फ एक कलर होता है और जहाँ जिस कलर का सेंटर पीस है, जैसे यहाँ पर वाइट कलर का है तो यहाँ पर वाइट ही बनेगा, उसके अलावा और कोई कलर नहीं बनेगा। तो गाइस और ये जहाँ पर आपको दो कलर्स दिखे, जैसे यहाँ पे ब्लू है और वाइट है, ये दो कलर वाले पीस को बोलते हैं हम एज पीस। तो गाइस इस पीस पे दो कलर्स होते हैं और थर्ड पीस है हमारा कॉर्नर पीस, जिस पे तीन कलर्स होते हैं, one two three, red, blue और येलो। तो गाइस ये तो हमने कर ली पीसेस की बात। तो गाइस अब आते हैं इसके सॉल्यूशन पे। तो गाइस इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें एक वाइट प्लस बनाना होता है। वाइट डॉट जहाँ है वहाँ वाइट प्लस बनाना होता है। और गाइस ये वाली बात हमेशा याद रखना, वाइट से शुरू करना तो आप कंफ्यूज नहीं होगे, और वाइट के नीचे वाला पार्ट हमेशा येलो होता है। गाइस यहाँ पे हमारा वाइट है तो हमें सबसे पहले यहाँ पर एक प्लस बनाना है। तो गाइस प्लस बनाने के लिए हमें सबसे पहले तो वो पीसेस ढूंढने हैं, एज पीसेस, जिनमें दो कलर्स हो और दो कलर्स में से एक कलर वाइट हो। जैसे ये वाला पीस है, ब्लू और आई मीन ऑरेंज और वाइट। तो गाइस इसको बस आपने यहाँ नीचे ले आना है, वाइट ऊपर है और ऑरेंज नीचे, आप देख सकते हैं। पर लेकिन हमें वाइट नीचे लाना है और ऑरेंज ऊपर। तो ये करने के लिए हमें सबसे पहले इसको किसी भी साइड डायरेक्शन में रोटेट कर सकते हैं। इसको एक टर्न देना है यहाँ से, यहाँ पर आ गया ये पीस, फिर इसको अपोजिट साइड घुमाकर ऐसे टर्न कर देना। तो गाइज ये हमारा ऑरेंज के ऊपर नीचे वाइट आ गया। तो गाइस अब अब हमारा वाइट ऑरेंज ऊपर है और वाइट नीचे। तो अब हमें ऑरेंज ऊपर कौन सा कलर है? ऑरेंज। तो सेंटर पीस ऑरेंज है। तो ऑरेंज के सेंटर पीस के साथ इसको मैच करना है और फिर इसको बिना देखे दो बार टर्न कर देना है। एक टर्न, दो टर्न। तो गाइस हमारा क्रॉस का एक पीस बन चुका है। गाइस इस पे ध्यान मत देना, सिर्फ़ प्लस पे ध्यान दो। हमारा क्रॉस का एक पीस बन चुका है और साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि सेंटर पीसेस के ऊपर उसका कलर हो। जैसे ऑरेंज के ऊपर हमने ऑरेंज किया है, बिल्कुल इसी मेथड से होगा। और ग्रीन के ऊपर ग्रीन है, लेकिन ऊपर वाला कलर वाइट नहीं है तो हम उसे करेंगे। और रेड के ऊपर रेड होना चाहिए और ब्लू के ऊपर ब्लू होना चाहिए। तो गैस अब हम है, हमें नेक्स्ट पीस ढूंढना है। नेक्स्ट पीस कहाँ है? ये रहा गाइस रेड पीस। तो इसको सबसे पहले हम ऐसे साइड कर देंगे ताकि वाइट नीचे आ जाए और रेड ऊपर। फिर हम सिंपल से इसको दो टर्न दे देंगे। वन टर्न, टू टर्न। तो इस कॉर्नर्स पे ध्यान मत दो, बस ये सिंगल लाइन देखो गाइस। फ़र्स्ट एज लग गया और सेकंड एज लग गया। अब बस ये दो एज लगाने और हमारा प्लस कंप्लीट हो जाएगा। तो गाइस सेकंड एज लगाने की थर्ड एज लगाने के लिए हमें अब चौथा पीस, थर्ड पीस ढूंढना है। गाइस ये रहा थर्ड पीस, इसको बस ऐसे रोटेट कर देना है। तो वाइट नीचे आ गया और ब्लू ऊपर, कि ऑलरेडी ब्लू से मैच है, तो इसको एक टर्न, दो टर्न। तो हमारा प्लस का एक और पीस लग चुका है। और गाइस देख सकते हैं आप कि ब्लू के साथ ब्लू, रेड के साथ रेड और ऑरेंज के साथ ऑरेंज मैच हो चुका है। बस हमें लास्ट पीस मैच करना है। गाइस इसके अंदर वाइट ऑलरेडी नीचे है और ग्रीन ऑलरेडी ऊपर है, तो बस कुछ नहीं करना, ग्रीन को उसके जहाँ पर उसका सेंटर पीस है वहाँ पर लेकर आना है और एक टर्न, दो टर्न। गाइस आप देख सकते हैं कि आपका क्रॉस बन चु प्लस बन चुका है और साथ में ऑरेंज के साथ ऑरेंज है, ग्रीन के साथ ग्रीन है, रेड के साथ रेड है और ब्लू के साथ ब्लू है। गाइस यह हमारा फ़र्स्ट स्टेप है। अब सेकंड स्टेप, हमें कॉर्नर्स को अरेंज करना है। तो गाइस कॉर्नर्स को अरेंज करने के लिए सबसे पहले हमें कलर्स देखने हैं। जैसे ये वाला कलर है रेड, ब्लू और वाइट, तो यहाँ पे हमें वो वाला कॉर्नर पीस चाहिए जिसमें तीनों कलर हो, रेड, ब्लू और वाइट। तो तीनों कलर का कॉर्नर पीस गाइस ढूंढो। गाइस ये रहा वो वाला कॉर्नर पीस, यहाँ पे ब्लू भी है, रेड भी है और वाइट भी है, पर ये तो किसी और जगह लगा हुआ है और हमें लगाना है ये यहाँ पे। तो इसको बस सिंपली नीचे टर्न करेंगे और यहाँ से साइड कर लेंगे ताकि ये वाला कॉर्नर पीस हट जाए और इसको ऊपर कर लेंगे। तो गाइस ये है यहाँ पर हमारा कॉर्नर पीस।
अब बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इसको यहाँ पर कैसे लगाए। तो गाइस अभी बता दो, इसको ऐसे करेंगे, ऐसे। देखिए गाइस ये यहाँ पर फिक्स नहीं, लग नहीं रहा। तो हम इसको ऊपर करते हैं वापस। तो इसके लिए हमें बस इसको एक बार ऐसे रोटेट करना है ना और इस साइड से करेंगे। वन रोटेट ऐसे। तो गाइस ये हमारा फिक्स हो चुका है कॉर्नर पीस ऊपर वाइट आ चुका है, यहाँ रेड आ चुका है, यहाँ ब्लू आ चुका है। गाइस ऐसे ही हमें बाकी के तीन कॉर्नर पीस भी अरेंज करने हैं। तो गाइस अब हमें ढूंढना दूसरा कॉर्नर पीस जो है ब्लू ऑरेंज और वाइट तो ब्लू ऑरेंज और वाइट ब्लू ऑरेंज और वाइट है हमारा पीस ये रहा। ब्लू ऑरेंज ये रहा, ये वाला पीस तो इसको ऐसे करेंगे और सिंपली नीचे कर लेंगे। ठीक है? तो हमारा ब्लू ऑरेंज और वाइट यहाँ पर लग रहा था। पर इसमें गाइस आप सोच रहे हो वाइट वाला पीस नीचे है तो इसमें क्या करना है? तो गाइस ये एक सिचुएशन आती है तो इसको बस ऐसे साइड करके पहले इसको नीचे करना है, ऊपर वाले एक को नीचे कर देना है। यहाँ नीचे है तो इसको एक टर्न एक इसके ऊपर आ गया, फिर बिना देखे एक और टर्न कर देना है ताकि ये पीछे आ जाए इसके। तो जब आप इस प्लस को वापस ऊपर करोगे तो आप देखोगे कि ये वाला पीस यहाँ पर आ जाएगा। बस इसको ऐसे साइड कर देना, ऊपर से इसको नीचे लाना है और यहाँ पर इस वाइट पीस को यहाँ पर लगा देना है और आपका या ब्लू और ऑरेंज वाला पीस भी अटैच हो चुका है। गाइस अब हमें दो और पीस लगाने हैं बिल्कुल इसी मेथड से। तो गाइस ये रहा हमारा तीसरा पीस, ग्रीन, ऑरेंज और वाइट। ये बिल्कुल यहीं पर लगेगा तो इसमें भी सेम ट्रिक करेंगे गाइस। मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ। गाइस ये हमारा ये पीस भी अरेंज हो चुका है। अब गाइस नेक्स्ट पीस हमारा कहाँ पर है? गाइस नेक्स्ट पीस हमारा बहुत इजी पोजीशन पर है। बस ये ये यहाँ पर ही है ऑलरेडी, बस इसको ऐसे ऐसे और ऊपर कर देना। गाइस ये फाइनली गाइस तालियाँ बजाओ, आपकी फ़र्स्ट लेयर सॉल्व हो चुकी है। आप फ़र्स्ट लेयर सॉल्व करना सीख चुके हो। गाइस बस ये देखिए आपकी फ़र्स्ट लेयर सॉल्व हो चुकी है। अब गाइस अब आती है बात, अब हमें सॉल्व करनी है second layer. Guys second layer भी कुछ खास मुश्किल नहीं है, इजी है, बस आपको सुनने देखने में मुश्किल लगेगी, लेकिन जब आप प्रैक्टिस कर लोगे तब आपको इजी लगेगी। तो गाइस इसके लिए हमें एज पीसेस अरेंज करने हैं। जैसे यहाँ पर गाइस गलत एज पीस लगा हुआ है, इसे हमें अरेंज करना है। यहाँ पर गलत एज पीस लगा हुआ है, इसे हमें अरेंज करना है। यहाँ पर गलत एज पीस लगा हुआ है, इसे हमें अरेंज करना है। तो गाइस इसके लिए सबसे पहले हमें ऐसे दो कलर्स ढूँढने हैं जो बिल्कुल भी जिसमें दो कलर्स में बिल्कुल भी येलो कलर ना हो। तो गाइस इसके अंदर हमारा येलो कलर एक भी नहीं है। एच पीस ढूंढना गाइस कॉर्नर पीस नहीं। तो ऑरेंज और ग्रीन है तो इसके ऊपर ऑरेंज है तो इसको ऑरेंज से मैच कर लो। और नीचे कौन सा कलर है? ग्रीन। तो ग्रीन कलर किस साइड बनेगा? इस साइड, हमारी राइट साइड। तो जिस साइड जो एच पीस है वो लगेगा, उस साइड से अपोजिट साइड नीचे वाली लेयर को टर्न करना है। फिर ऊपर से इसको नीचे ले आना है, फिर इसको वापस इस जगह पर टर्न करना है, फिर इसको ऊपर ले जाना है। आपको लगेगा कि ये ख़राब हो चुका है, बस कुछ नहीं हुआ है, हमने पेयरिंग की है। तो गाइस इसको फिर हमारा पीस यहाँ पर आ गया पर ये लगेगा यहाँ पर। तो पिछले वाले मेथड की तरह इसको भी सेम तरीके से ऊपर अटैच करना है, ऐसे। गाइस समझ ना आया तो मैं दोबारा दिखा देता हूँ। बस ऐसे था, इसको नीचे करना है, यहाँ साइड करना है और ऊपर कर देना। गाइस ये हमारा एक पीस लग चुका है, आप देख सकते हो। कॉन्ग्रेट्स, हमारा एक पीस लग चुका है, ग्रीन और ऑरेंज वाला। गाइस अब हमें नेक्स्ट पीस ढूंढना है जो कि है ये। इसके ऊपर भी ऑरेंज कलर है और नीचे ब्लू है, तो इस ऑरेंज से ऑरेंज मैच करेंगे। तो नीचे कौन सा कलर है? ब्लू। तो ब्लू किस साइड पड़ रहा है गाइस? इस साइड। तो इसको हमें अपोजिट साइड घुमा देना है। गाइस जिस साइड हमने घुमाया, जैसे हमने इस साइड घुमाया, तो हमें ये वाला पार्ट नीचे करना है। कुछ लोग गलती से ये वाला पार्ट नीचे कर देते हैं, अगर ये वाला कर दोगे तो क्यूब बिगड़ जाएगा। तो यहाँ इसको हमने साइड कर दिया, फिर ये वाला पार्ट नीचे करेंगे और इसको वापस अपनी पोजीशन पे ले आएंगे, फिर इसको ऊपर कर देंगे। बस ये हमने कर ली पेयरिंग। तो ये लास्ट स्टेप की तरह इसको भी सेम तरीके से ऊपर कर देंगे। तो गाइस ये हमारा पीस हो चुका है अटैच, ऑरेंज और ब्लू वाला भी। तो गाइस अब हमें करना है थर्ड पीस अटैच। तो ये रहा रेड और ग्रीन। तो रेड और ग्रीन ऊपर कौन सा कलर आएगा इस रेड। तो रेड के ऊपर रेड मैच कर दिया, ग्रीन किस साइड बढ़ रहा है? इस साइड। तो हमें इसको अपोजिट साइड टर्न कर देना है और ऊपर से लेयर नीचे आएगी कि वापस अपनी पोजीशन पे जाएगा और ये ऊपर चला जाएगा। इसको ऐसे करना है लास्ट लेयर की तरह। बस गाइस ये वाला पीस भी हमारा लग चुका है। गाइस अब हमारा बचा है सिर्फ लास्ट पीस। तो गाइस ये सिचुएशन आती है कि हमारा ये पीस तो यहाँ पर है पर लेकिन ये फ्लिप्ड है, मतलब फ्लिप्ड है, है अपनी जगह पर ही पर फ्लिप्ड है। तो गाइस इसको करने के लिए आपको सिंपली एक यही कोई भी रैंडम पीस चूज करना था, चाहे उसमें येलो हो चाहे ना हो, कोई भी रैंडम पीस चूज कर लेना है, उसको टर्न कर देना है सिंपली, और इसी लेयर वाले स्टेप्स की तरह उसको यहाँ पर आपको फिक्स करना है, बिल्कुल ऐसे जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ। तो गाइस हमारा ये वाला पीस यहाँ पर फिक्स हो चुका है, रेड और येलो वाला। अब हमारा वो वाला पीस देखना गाइस नीचे आ जाएगा। तो ये रहा हमारा वो वाला पीस, तो इसमें ऊपर रेड है, देखो गाइस रेड और ब्लू वाला पीस अब नीचे आ गया, तो रेड ऊपर है, तो गाइस ब्लू किस साइड बन रहा है, नीचे कौन सा ब्लू, तो ब्लू इस साइड है, तो हमें अपोजिट साइड घुमा देना है और वही सेम ट्रिक। गाइस ये देखिए हमारा ये वाला पीस भी अटैच हो चुका है। तो फाइनली गाइस हमारी सेकंड लेयर भी सॉल्व हो चुकी है। गाइस अब गाइस अब है हमारी लास्ट लेयर की बारी। तो इसके लिए आपको बस अपने क्यूब को टर्न कर देना है आपकी ऊपर वाली साइड पे, येलो वाली साइड पे। तो गाइस इस लेयर को सीखना थोड़ा सा टफ है क्योंकि इसके अंदर कम से कम फोर टू फाइव एल्गोरिदम्स है। और इस एल्गोरिदम्स जो रिदम्स होती है वो क्यूब में यूज़ होती है ताकि आप उसे इजीली सॉल्व कर सको। गाइस आपको वो एल्गोरिदम लर्न करनी होगी। जब जब मैं एल्गोरिदम करूँगा तो आपको ऊपर वो डिस्प्ले होगी। तो गाइस अब देखो हमें इस लेयर को कैसे सॉल्व करना। गाइस यहाँ पे ना तीन सिचुएशन होती है, एक डॉट सिचुएशन, एक एल सिचुएशन जहाँ पे आपको एल वन आएगा, एक लाइन सिचुएशन। तो गाइस यहाँ पे हमारी है एल सिचुएशन। गाइस तीनों में, तीनों सिचुएशन में आपको एक ही एल्गोरिदम बनानी है, क्रॉस बनाना है गाइस हमें यहाँ पे क्रॉस। तो उसके लिए एक एल्गोरिदम है गाइस, ये है वो algorithm F R U R inverse U inverse F inverse. तो गाइस ये हमारी एल्गोरिदम। तो गाइस डॉट सिचुएशन हो तो आप ये वाली एल्गोरिदम दोहराओगे तो एल सिचुएशन बन जाएगी। जब आप एल सिचुएशन में ये वाली एल्गोरिदम दोहराओगे तो लाइन सिचुएशन बन जाएगी। जैसे हमारी गाइस लाइन सिचुएशन बन चुकी है। गाइस इसके अंदर हमें भी कॉर्नर्स पे ध्यान नहीं देना अभी। गाइस अब, अब ये लाइन बन चुकी है, हमारी लाइन सिचुएशन आ चुकी है। तो गाइस इस सिचुएशन में अब हमें ऐसी साइड क्यूब को होल्ड करना है कि ये दोनों पार्ट हमें पॉइंट ना करें। तो जैसे ये वाली साइड है जिसमें ये दोनों पॉइंट नहीं कर रहे। गाइस ये है हमारी लाइन वाली सिचुएशन। अब हमें वही सेम एल्गोरिदम दोहरानी है। तो गाइस ये वाली algorithm F R U R inverse U inverse F inverse. Guys अब आप देख सकते हैं, कॉर्नर पे ध्यान मत देना, अब आप देख सकते हैं कि आपका प्लस फाइनली कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस अब, अब बारी आती है ये इनके ऊपर के पीसेस को अरेंज करने की। तो गाइस इसके अंदर हमें वही सेम वाइट वाली फर्स्ट लेयर का काम करना है कि यहाँ पे ब्लू है तो ऊपर ब्लू होना चाहिए, रेड है तो ऊपर रेड होना चाहिए, ग्रीन है तो ग्रीन होना चाहिए, ब्लू है ऑरेंज है तो ऑरेंज होना चाहिए और ब्लू है तो ब्लू होना चाहिए। तो गाइस इसके लिए पहले आप रोटेट करके देख लो कि आपके कौन कौन से मैच कर रहे हैं। तो गाइस मेरे दो मैच कर रहे हैं एडजेसेंट वाले। तो गाइस इसके अंदर आपको जो दो आपके मैच कर रहे हैं ऑलरेडी, उन दोनों को ए, उन दोनों में से एक को पीछे रखना है और एक को अपने लेफ्ट में रखना है। तो गाइस अब ये वाली एल्गोरिदम जो ऊपर डिस्प्ले हो रही है वो वाली एल्गोरिदम आपको करनी है मेरे साथ। तो गाइस ये है वो algorithm, R U two inverse R inverse U inverse R U inverse R inverse U inverse. Guys ये है हमारी एल्गोरिदम। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारी ब्लू के साथ ब्लू मैच हो चुका है, रेड के साथ रेड मैच हो चुका है, ग्रीन के साथ ग्रीन मैच हो चुका है और ऑरेंज के साथ ऑरेंज मैच हो चुका है। तो गाइस अब हमारा last but not the least step जो है कि हमें इन कॉर्नर्स को अरेंज करना है। गाइस इसके लिए पहले आप देख लो कि कौन सा कॉर्नर आपका बिल्कुल राइट पोजीशन पर है। गाइस जैसे हमारा हमारा गाइस एक कॉर्नर राइट पोजीशन पे गाइस ये है हमारा येलो, ग्रीन और रेड, ये तीन, ये एक कॉर्नर हमारा राइट बिल्कुल करेक्ट पोजीशन में है बट फ्लिप्ड है, उसको हम लास्ट में करेंगे। फ्लिप्ड है उसको हम लास्ट में करेंगे, उसको छोड़ दो। गाइस इसके लिए एक एल्गोरिदम है। गाइस अगर आपका कोई भी कॉर्नर पोजीशन पे ना हो तो आपको तो भी यही एल्गोरिदम दोहरानी है और आपका वही कॉर्नर एक कॉर्नर पोजीशन पे आ जाएगा। उसके बाद आपको सेम मेरे जैसी एल्गोरिदम दोहरानी। गाइस ये वाली एल्गोरिदम है, ये L U R U inverse L inverse U R inverse और इन, इनको अपनी पोजीशंस पे ला दो बस। अब आप देखोगे कि आपके सारे के सारे कॉर्नर्स अपनी पोजीशन पर आ जाएंगे। गाइस ये देखो, ये देखो हमारा ये वाला कॉर्नर भी अपनी पोजीशन पे आ गया। येलो, ग्रीन और रेड यहीं लगेगा पर फ्लिप्ड है, वो मैं अभी बताता हूँ। और येलो, ऑरेंज और ग्रीन ये भी यही पोजीशन पे लगेगा पर फ्लिप्ड है।
और येलो ऑरेंज और ब्लू ये भी यही पोजीशन पे लगेगा और येलो ऑरेंज और रेड ये भी यही पोजीशन पे। तो अब हमारा लास्ट स्टेप जिसके बाद हमारा क्यूब होने वाला है सॉल्व ये रहा। गाइस इसके लिए बस सिंपल सी एल्गोरिथम बहुत सिंपल है। गाइस ये एल्गोरिथम का नाम है R inverse D inverse R D guys ये है एल्गोरिथम गाइस इसके लिए हमें क्या करना है? ये देखिए R inverse D inverse R D guys ये आपका एल्गोरिथम दोहरानी है तब तक जब तक यहाँ पर येलो कलर ना आ जाए। ठीक है? तो मैं इसका एल्गोरिथम दोहराता हूँ। R inverse D inverse R D R inverse D inverse R D R inverse D inverse R D तो गाइस आप देख सकते हैं हमारा ये येलो यहाँ पर आ चुका है। तो हमें अपनी क्यूब की पोजीशन नहीं चेंज करनी, बस इसको एक साइड ऐसे रोटेट कर देना है। ठीक है? अब हमें ये वाली एल्गोरिथम करनी है, वही same R inverse D inverse R D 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 guys ये हमारा ये वाला भी आ चुका है तो अब हमें फिर पोजीशन टर्न कर देनी है, फिर वही same algorithm R inverse D inverse R D R inverse D inverse R D आ गया, अब फिर फ्लिप कर दो। R inverse D inverse R D R inverse D inverse R D guys आप फाइनली देख सकते हो कि आपका क्यूब हो चुका है सॉल्व। गाइस कैसा लग रहा है? मन में फीलिंग आ रही है अच्छी? गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ गाइस विनती करता हूँ इस वीडियो को लाइक कर देना। और अगर क्यूब सीखना आ गया हो या और कुछ सीखना हो तो कमेंट कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you guys like कर देना यार यार से वीडियो को, इस क्यूब को सॉल्व करने के लिए।